pension धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी pension धारक हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार द्वारा एक बार फिर से pension में बढ़ोतरी होने जा रही है। आपको बताना चाहेंगे कि pension लाभार्थियों को जो pension दी जाएगी वह दोस्तों चार हज़ार पाँच सौ रुपये सीधे बैंक खाते में मिल पाएंगे। आपको ज्ञात होगा कि 1 जनवरी 2022 में सरकार ने pension में डबल बढ़ोतरी की थी, तो एक बार फिर से pension में बढ़ोतरी होने जा रही है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर सरकार द्वारा कुछ नियम भी निर्धारित किए गए हैं, नियमों में बदलाव किया गया है, जिसके बारे में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। चाहे आपकी वृद्धावस्था pension हो, divyang हो या फिर विधवा हो, आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा और जानकारी को प्राप्त करते रहेगा। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको तमाम जानकारी देने वाले हैं किन व्यक्तियों की यह pension बढ़ाई जाएगी और कब से यह pension मिलना शुरू होगी, उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा ज़्यादा शेयर भी करेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, pension धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि pension लाभार्थियों को सरकार की तरफ से जो pension दी जा रही है वह दोस्तों तीन हजार रुपये pension दी जा रही है। लेकिन एक बार फिर से सरकार pension में बढ़ोतरी करने जा रही है। दोस्तों, 1 जनवरी 2022 को pension में बढ़ोतरी की गई थी, यानी कि पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी की गई थी। पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी होने के बाद एक हज़ार रुपये प्रति माह pension लाभार्थियों को दी जा रही है, यानी कि तिमाही pension तीन हज़ार रुपये सीधे बैंक खाते में लाभार्थियों के ट्रांसफर हो रहे हैं। लेकिन एक बार फिर से जनवरी 2023 में pension में बढ़ोतरी हो सकती है। चाहे आपकी pension वृद्धावस्था हो, यानी कि बुजुर्ग pension हो, चाहे divyang pension हो या फिर vidhwa pension हो, तीनों pension लाभार्थियों को ही pension दी जाएगी। लेकिन काफ़ी ऐसे pension लाभार्थी भी हैं जिनकी pension को सरकार द्वारा डिलीट कर दिया गया है।
अब यह pension किन लाभार्थियों की डिलीट की गई है, चलिए उसके बारे में भी आपको जानकारी देते हैं। उससे पहले दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि साल की दूसरी pension को सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दिया गया है। जो लाभार्थी की pension रुकी हुई थी वह भी ट्रांसफ़र की जा रही है, यानी कि बैंक खाते में छः हज़ार रुपये सरकार एक लाभार्थी के ट्रांसफ़र कर रही है। अगर आप भी pension लाभार्थी हैं तो आप अपने राज्य की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर pension लिस्ट ज़रूर चेक करिएगा, आपकी कितनी pension आई है वह आप ज़रूर जांचिएगा। दोस्तों हमने लाइव प्रूफ के साथ भी दिखाया है कि pension लाभार्थियों के खाते में कितनी pension आई है। छः हज़ार रुपये काफ़ी pension लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं, तो आप भी अपनी pension को ज़रूर चेक करिएगा। हालांकि दोस्तों अभी भी काफ़ी ऐसे pension लाभार्थी हैं जो हमारे पास कमेंट कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि सर हमारी pension अब तक नहीं आई है। तो दोस्तों उन pension लाभार्थियों को बता दें, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी pension को चेकआउट कराना है, यानी कि आपको सीएससी सेंटर पर जाना है, इनके जन सेवा केंद्र पर जाना है और वहाँ पर आपको अपनी pension का जो फॉर्म है वह ओपन कराना है। उसमें देखना है कि इसमें कोई त्रुटि तो नहीं है, कोई गलती तो नहीं है। अगर कोई गलती होती है तो आपको वह गलती सही करानी है। अधिकारियों के मुताबिक बताया गया है कि जो यहाँ पर pension में मिस्टेक पाई गई है वह नेम की स्पेलिंग में, आईएफएससी कोड में, बैंक अकाउंट में, बैंक अकाउंट नंबर में। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी गलतियाँ पाई गई हैं। और साथ ही ध्यान रहे दोस्तों कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है pension में वह आपकी सभी दस्तावेज में होनी चाहिए, यानी कि जो आपकी आधार कार्ड में इन्फॉर्मेशन है, नाम, पता, मोबाइल नंबर, वह सभी एक समान होनी चाहिए आपके pension में, तभी आपको pension मिल पाएगी। अगर आधार कार्ड में अलग इन्फॉर्मेशन है और आपकी pension में अलग इन्फॉर्मेशन है तो इस प्रकार से आपको, इस तरह से आपको pension नहीं दी जाएगी। इसी तरह से काफ़ी pension लाभार्थियों की pension को सरकार द्वारा डिलीट कर दिया गया है। अब दोस्तों pension में कितनी बढ़ोतरी होगी उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों जनवरी 2023 तक pension में फिर से पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी हो सकती है, यानी कि जो आप pension मिल रही है वह एक हज़ार रुपये प्रति माह मिल रही है और अगर पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी सरकार द्वारा कर दी जाती है तो लाभार्थी को हर महीने पंद्रह सौ रुपये pension मिल पाएगी।
यानी कि अगर हम तीन महीने की बात करें दोस्तों, हम आपको जो जानकारी दे रहे हैं यह उत्तर प्रदेश की है और उत्तर प्रदेश में जो pension मिलती है वह दोस्तों तीन महीने के बाद ही दी जाती है, यानी कि तिमाही pension सरकार द्वारा दी जाती है। इस प्रकार से दोस्तों पंद्रह सौ रुपये प्रति माह pension हो जाएगी और जो pension लाभार्थियों को pension मिल पाएगी वह चार हज़ार पाँच सौ यानी कि साढ़े चार हज़ार रुपये pension धारकों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो पाएंगे। हालांकि अभी सरकार की तरफ से ऐसा कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, लेकिन दोस्तों मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक और सूत्रों के मुताबिक बताया जा रहा है कि यह pension 2023 तक बढ़ सकती है, pension में बढ़ोतरी हो सकती है। जिस तरह से 2022 में सरकार ने पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी की थी। तो दोस्तों जैसे भी ही सरकार की तरफ से कोई नोटिफिकेशन जारी होता है तो आपको तुरंत जानकारी दे दी जाएगी। और अगर आप नए pension लाभार्थी हैं, अपनी pension को बनवाना चाहते हैं तो आप सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं या फिर किसी भी नज़दीकी जनसेवा केंद्र पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आपकी pension बुजुर्ग हो, divyang हो या फिर विधवा हो, आप सभी pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं।